प्रिजेंट किया बहुत जबरदस उन्होंने रंजी ट्रोफी से लेके हर टोनामेंट पे उन्होंने पर्चम लह रहा है लालू भाई अगर बात की जाए इस टीम की अगर बात की जाए इस जीत की 2007 में आप इस टीम के कोच थे रोहित शर्मा एक खिलाली के तौर पर आपके साथ था एक यंग बच्चा था 19 साल का तीस रं उसने बनाए थे पाकिस्तान के खिलाव आज रं नहीं बनाए लेकिन कप्तानी की ये रोहित से मैं शुरू करना जाता हूँ ओवरॉल पूरी टीम की बात करेंगे पर रोहित से पहले एक बार रोहित जडेजा के बारे बात कर लेते हैं तीटी क्रिकेट से उन्होंने सन्यास ले लिया है तो रोहित शर्मा ने और अब एक और बड़ा जटका है हाला कि ये पॉर्मेट रहता है क्योंकि हर बल्ले बास या फिर हर गेंद बास जो भी अपने आपको जिस तरीके से जिस कमफर्ट में देखता है वो उस हिसाब से अपनी पारी को आगे खेलता है और यही वज़ा कि रोहित जडेजा ने भी सन्यास ले लिया लेकिन इसी पर आप बौल्ल कप जीतते हैं तो काफी प्लेरो लोगों को बहुत बड़ी खुशी होती है और ऐसे बहुत रेरली आते हैं और व्ल्ल कप अब जीतते नहीं है देखो हमने 2007 में जिदाता अब 17 साल के बात जीता है तो काफी प्लेयर लोगों का हम लों कहते हैं लास्ट लिए विराट कोली ने रिटार्रमेंट कर ली रोही शर्बान ने कर ली और अब की बात है कि इमीडियेटली जडेजा ने रिटार्रमेंट कर ली तो मुझे लगता है कि अफसोस की बात है कि जडेजा और भी काफी साल खेज सकते दे Because he's fully fit और इतना energetic है, bowling करते है, batting करते है और overall देखा जाये तो उसमें पास जो हम लोग कहते हैं कि table के उपर पूरा एक package आता है I think एक surprising है लेकिन सबको एक खुशी होती है कि हम अच्छे mode पे जाये जैसे कि World Cup जीते हैं तो उसके बाद retirement लें लेकिन वो definitely test cricket और one day cricket तो खेलेंगे बिलकुल और एक और जाना माना चेहरा राजकुमार जी भी हमारे साथ जोड़ गए है राजकुमार शर्मा विराट कोली के coach इस वक जोड़ गए है तबियत खराब थी पिछले कोच दिनों से लेकिन अब तबियत बिलकुल राजकुमार जी दुरुस्त लग रही है आपकी मुझे क्योंकि जोश और खुशी जो है तबियत ठीक कर देती है लेकिन विराट ने retirement तो ली टी-ट्वेंटी से लेकिन वर्ल्ड कप जिताने के बाद नहीं समीप मेरी तबियत खराब नहीं थी मैं बहुत जादा बीजी था अच्छा बिलकुल बीजी था मैं और ये स्पोर्ट्स के शोज में ही बीजी था तबियत भगवान की दुआ से बिलकुल ठीक थी विराट की अच्छा मौका क्या हो सकता है कि भारत वर्ल्ल कप जीता है और उसके फाइनल में वो मैंड़ मैच है तो इससे बड़ा उकेजन हो नहीं सकता था इससा कोई डिसीजन लेने के लिए बिलकुल अशोक अस्वलकर जी के पास चलते हैं जिनके चेले ने जो है टर्निंग पॉइंट इस मैच का बताए जा रहा है वो कैच अशोक जी क्या खिलाडी आपने बनाया एक और सूर्य कुमार यादफ कितने खोश हैं वर्ल्ल कप जीते सब हम सब खुश आई हैं लेकिन सूर्य कुमार यादफ के इस परफॉर्मेंस और इस कारेक्टर के बारे में कुछ बता हैं हम सबको कारेक्टर तो क्या है सूर्या बोलेगा तो हमारे लिए बच्चा ही है और हम लोग तो सूर्या को तो बच्पन से भच्चे के जैसे ट्रीट कर रहे थे और मेरा तो फैमिले मिम्मरी ही है